बांगलदेश के पधानमंत्री के पद से इस्तीफे देने और देश छोड़कर भागनी के कुछ ही घंटो बाद शेक हसीना सुमवार को गाजियबाद के हिंडन एरबेस पर भारत पहुंची जहां उन्होंने राश्ट्रिय सोरक्षा सहलकार अजित डोभाल से मुलकात की सुत्रो ने बताया है कि उन्हें एक सेफ हाउस मिले जाया गया है और उन्हें युनाइटट किंग्डम जाने की संभावना जताए जा रही है हाला कि शेख हसीना ने ब्रिटेन से अपने लिए पनहा मांगी है लेकिन अभी तक उन्हें ब्रिटेन की ओर से कोई ग्रीन सिंगनल नहीं मिला है सुमवार रात को प्रधान मंत्री मोधी ने काबिनेट कमेटियों सिक्यूरिटी यानि की सी सी एस की बैठक की और बंगलदेश की इस्थिती का जाइज अलिया बैठक में ग्रह मंत्री अमिट्शा, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग, विदेश मंत्री स जैशंकर, वित्यमंत्री निर्मला सीतरमन और खूफिया एजेंसियों के वरिष्ट अधिकारी मौजूद थे विदेश मंत्री S.J. शेंकर ने भी मोदी को इस्तिती के बारे में पूरी जानकारी दी बता दे कि हसीना अपनी बहन के साथ सुमवार शाम को दिल्ली के पास हिंडन एयर बेस पर उत्री थी लेकिन सूत्रों ने बताया है कि उनकी ब्रिटेन जानी की संभावना है सूत्र ये भी बताते हैं कि शाम करीब 5 बचकर 15 मिनेट पर हसीना बांगलादेश वायू सेना के C.130.J. सेन परिवहन विमान से हिंडन एयर बेस पर उत्री डोभाल के साथ उनकी बाचीत के दोरान वरिष्ट सेन अधिकारी और खूफिया एजिंसियों के अधिकारी भी मौज बात कर सकती हैं बता दे कि साइमा दिल्ली में ही रहती हैं और वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन के ये साउथ इस्ट एशिया के रीजनल डारेक्टर के रूप में काम करती हैं तो वहीं BSF के डीजी दलजीत चौदरी लगतार दूसरे दिन बांगलदेश भारत बॉर्डर के दौरे पर हैं वो आज पश्चिम मंगाल के पेट्रा पोल क्रॉसिंग का दौरा करेंगी भारत बांगलदेश बॉर्डर पर BSF जवानों ने 24 इन्टु 7 अलर्ट पर रहने का निर्देश भी दिया गया है BSF की महाने देशक सुन्दरवन इलाकी का पहले ही दौरा कर चुके हैं बांगलदेश के ऐसे हालात पर आपकी राय क्या हमें कॉमें शेक्शन में बताएं साथी साथ सारे लाइव अपडेट्स के लिए जोड़े रही जनसत्ता के साथ झालदेश बताएं